ये दिखने में तो बहुत ही छोटा है, पर है बहुत खतरनाक। बात करते हैं इसके Sound Quality, Features और Battery Life के बारे में। हे, मेरा नाम है शिवम और आप अगर JBL Go 4 को चेक करना चाहते हैं तो आप नीचे दिए हुए डिस्काउंट लिंक से चेक कर सकते हैं। सबसे पहले इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। ये रही शिपिंग पैकेज जिसे मैंने अमेज़न से बाय किया है। अब इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। ये रही रिटेल पैकेजिंग जो कि काफी बढ़िया लग रही है। इन्होंने speaker के कलर के साथ बॉक्स को मैच किया है जो कि अच्छा लग रहा है। इसे ओपन कर लेते हैं और Go 4 को बाहर निकाल लेते हैं। सो ये रहा JBL Go 4। काफी पॉपी सा कलर है और प्रीमियम फील हो रहा है। यहाँ पर है USB-C cable charging के लिए और साथ में कुछ डॉक्यूमेंटेशन जो कि हमें नहीं चाहिए। ये थी अनबॉक्सिंग। अब शुरू करते हैं review इसके design और बिल्ड क्वालिटी से। JBL का काफी अच्छा नाम है स्पीकर्स में और स्टाइलिश design में, और JBL Go 4 भी काफी बढ़िया है इस मामले में। मैंने काफी सारे JBL के प्रोडक्ट यूज करे हैं, आपने देखे हैं, चैनल पर review किए हैं और सारे काफी लंबा चलते हैं। Go 4 के अंदर हमारे को 5 कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, तो जो सा भी आपको पसंद आ रहा है वो पिक कर सकते हैं। पर ओवरऑल speaker काफी compact और छोटा है, आप आसानी से इसे होल्ड कर सकते हैं और लेके जा सकते हैं, पॉकेट में डाल सकते हैं, इतना छोटा है ये। और साथ साथ लाइट वेट भी है, 190 ग्राम्स का इसका वेट है जो कि अराउंड आपके स्मार्टफोन के जितना हैवी हुआ। बात करो इसकी ओवरऑल फील की तो डिवाइस काफी प्रीमियम फील होता है। यहाँ पर हमारे को वोवन टेक्सचर दिया हुआ है इन्होंने ये, और रबराइज टेक्सचर भी है आसपास जो कि काफी कुल मिला के अच्छा लगता है। और मजे की बात यह है कि जितना भी ये वोवन फैब्रिक है ये सारा रिसाइकल्ड मटेरियल से बनाया गया है। जैसे कि Go 3 पे था, यहाँ पर भी आपको ये लूप देखने को मिलेगा जिसको आप ऐसे हैंग कर सकते हैं speaker या फिर ऐसे खेल भी सकते हैं। अब गाना सुनते हुए डिवाइस को आप सीधा भी रख सकते हैं डेस्क पे या फिर इसको लिटा भी सकते हैं। इसके दोनों साइड पे बॉटम पे और बैक पे रबर फीट दिए हुए हैं, तो आपके टेबल से खिसकता नहीं और अपनी जगह पे टिका रहता है। इसके टॉप पे हमारे को सारे बटन्स मिल जाते हैं मीडिया कंट्रोल करने के लिए, जैसे कि प्ले पॉज के लिए और वॉल्यूम अप डाउन के लिए। हालांकि यहाँ पर आपको कोई भी ऐसे नेक्स्ट और प्रीवियस ट्रैक की की नहीं दी हुई डेडिकेटेड, पर आप फिर भी चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसके प्ले बटन को दो बार दबाएंगे तो नेक्स्ट ट्रैक हो जाएगा, तीन बार दबाएंगे तो प्रीवियस ट्रैक हो जाएगा। अब इस speaker में सिर्फ यही तीन बटन्स नहीं है, इसके लेफ्ट साइड में आपको और भी बटन्स मिलते हैं, जैसे कि पावर ऑन ऑफ का बटन है, ब्लूटूथ बटन और ऑरा कास्ट का बटन। इसके बारे में थोड़ी देर बाद में बात करते हैं। उसके नीचे एक एलईडी इंडिकेटर भी दिया हुआ है और जो इसकी रबराइज्ड एक्सटीरियर है उसकी वजह से बम्प्स और ड्रॉप्स में भी ये बचा रहता है और ऐसे कोई स्क्रैच वगैरह कुछ नहीं है। अब इसकी बिल्ड क्वालिटी को और अच्छा बनाने के लिए इसके अंदर हमारे को मिलती है I P sixty seven water rating, जिसका मतलब है कि डस्ट टाइट है और आप इसको पानी के अंदर डुबा भी सकते हैं, उससे कुछ नहीं होगा। हालांकि वेबसाइट पे एग्जैक्ट नहीं दिया हो कि आप कितना ऐसे टाइम के लिए डीप इसको पानी में डाल सकते हैं, but I guess 1 metres up to 30 minutes तो आसानी से ले ही लेगा। अब बात करते हैं इसके Features और कनेक्टिविटी के बारे में। यहाँ पर हमारे को ब्लूटूथ 5.3 वर्जन मिलता है जो कि लेटेस्ट ब्लूटूथ टेक्नोलॉजी है, जिसकी वजह से हमारे को एक स्टेबल कनेक्शन और लॉन्गर रेंज मिलती है। और इस डिवाइस को आप एक टाइम पर दो डिवाइस से भी कनेक्ट कर सकते हो। अगर आपके पास दो JBL Go फोर्स हैं, जैसे कि आपके और आपके फ्रेंड के पास, तो आप इसको इकट्ठे कनेक्ट कर सकते हो। बस वो करने के लिए आपको इसका ये ऑरा कास्ट वाला बटन दबाना है और आपके दोनों के दोनों स्पीकर्स कनेक्ट हो जाएंगे आपस में। तो जैसे कि आप अगर कैफेटेरिया में बैठे हैं या ग्राउंड में बैठे हैं तो आप दोनों कनेक्ट करके काफी लाउड आवाज का मजा ले सकते हैं। जब आप इस स्पीकर को पहली बार कनेक्ट करेंगे तो आपको एक पॉपअप देखने को मिलेगा अपने डिवाइस पे। अगर आप इसको सेटअप करते हैं तो ये डिवाइस आपकी जीमेल अकाउंट से लिंक हो जाएगा और आपको इस सेटअप के लिए बोलेगा और ऐप डाउनलोड करने के लिए। और जो इसकी JBL की खुद की ऐप है वो काफी अच्छी है, उसके अंदर हम EQ सेट कर सकते हैं, जैसे कि अलग अलग मोड्स हैं उसके अंदर, JBL signature sound, energetic है, वोकल्स हैं, कस्टम भी सेट कर सकते हैं आप। उसके नीचे आपको पार्टी बूस्ट मोड में मिलेगा, जिसको ऑन करने से आपको एक्सटेंडेड battery life मिलती है। इसके अंदर आप स्टीरियो ग्रुपिंग भी कर सकते हैं जैसे कि मैंने बताया, और आप इसके प्रोडक्ट इन्फॉर्मेशन भी देख सकते हैं जहां पर आप इसे रीनेम कर सकते हैं, फीडबैक टोन को ऑन ऑफ कर सकते हैं, सीरियल नंबर देख सकते हैं और सॉफ्टवेयर अपडेट भी कर सकते हैं। जब पहली बार मैंने इसको कनेक्ट किया था अपने फोन से तो एक सॉफ्टवेयर अपडेट आई हुई थी, तो वो मैंने कर दी। हालांकि बड़ी बेसिक अपडेट थी, उससे कुछ मेरे को नोटिसेबल चेंज नहीं दिखा। अब यहाँ पर दो ऐसी चीजें हैं जो मुझे मिसिंग लगी इस स्पीकर में से, एक थोड़ी मेजर है और एक थोड़ी माइनर। पहले बताता हूँ कि जो इसके अंदर आप इनपुट देखते हैं वो सिर्फ ब्लूटूथ मिलती है, इसके अंदर कोई भी ऑक्स इनपुट नहीं दी हुई, जो कि कुछ लोगों के लिए टर्न डाउन हो सकता है, पर बहुत ही ज्यादा मेजर इशू नहीं है। दूसरी चीज जो थोड़ी सी मेजर है वो ये है कि इसके अंदर आपको माइक्रोफोन नहीं मिलता, जो कि कुछ लोगों के लिए जरूरी होता है। मेरे लिए कुछ यूज नहीं है उस चीज का, बट मम्मियों के लिए या घर पे ऐसे काम करते हुए, खुद खाना बनाते हुए, साथ साथ कुछ और काम साफ सफाई करते हुए, हो सकता है किसी किसी के लिए वो यूजफुल फीचर हो। portable speaker के लिए battery life बहुत ही जरूरी है। तो यहाँ पर battery life के मामले में हमारे को मिलती है unknown amount of battery mAh, पर मेरे को एक साइड पे दिखा कि 850 mAh की बैटरी है इसके अंदर। एनीवेज इसके अंदर हमारे को थ्री आवर्स लगते हैं चार्ज करने में इसको फुल। JBL क्लेम करता है कि हमारे को seven hours of play time मिलेगा। मेरे ख्याल से एट 50% ऑफ वॉल्यूम वो शायद बता रहे हैं हमारे को ये, पर मैंने इसको खुद एक बार Test करके देखा, इसको मैंने 100% वॉल्यूम पे Test करा और फुल लगातार Test किया और मुझे मिले थ्री आवर्स ऑफ प्ले बैक, जो कि डिसेंट battery life है मैं कहूंगा। अगर आप इसको 70% वॉल्यूम पे सुनेंगे तो शायद आपको फाइव सिक्स आवर्स का बैटरी बैकअप भी मिलेगा। ऑफ कोर्स किसी भी साउंड डिवाइस के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ होती है Sound Quality, तो उस मामले में JBL Go 4 कैसा परफॉर्म करता है, उससे पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो डेफिनेटली लाइक जरूर कीजिएगा। ड्राइवर साइज की बात करूँ तो Go 4 के अंदर हमारे को 45 mm का ड्राइवर मिलता है। सबसे पहले इसका एक sound Test सुन के देखते हैं ताकि हम सबको एक आइडिया हो जाए कि किस तरह का साउंड करता है ये।
In the BS walls, stand up guy won't see me fall. Stay in the cut, won't see me ball. Cause I'm low key.
Overall in terms of sound मेरे को इसकी डिसेंट Sound Quality लगी। इन टर्म्स ऑफ वॉल्यूम ये काफ़ी लाउड है और आपके इंटायर रूम को साउंड से फिल कर देगा। और अगर आप, आप बाहर भी बैठे हो ग्राउंड में अपने दोस्तों के साथ, तब भी आपको ये काफ़ी लाउड लगेगा। स्पीकर काफ़ी क्लियर भी है इनफैक्ट अगर आप वोकल्स वगैरह सुनेंगे, इसके मिड्स हाइज काफ़ी क्लियर है। पर जब बात आती है इसके बेस पे तो ये हल्का सा मुझे वीक लगा उस मामले में। अगर आप इसमें रॉक, अकूस्टिक, पॉप या इस तरह के जॉनर सुन रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है सुनने में, काफ़ी इनफैक्ट बढ़िया लग रहा था सुनने में मुझे। पर जब बात आई हिप हॉप और रैप के ऊपर तो मेरे को लगा कि बेस इसमें इनफ नहीं है। अब मैंने इसके EQs भी सेट किए ऐप के अंदर जाके, उससे थोड़ा फर्क पड़ेगा, थोड़ा और इंप्रूव हो गई आवाज़, पर मेरे एट टू एट ईयर्स को सेटिस्फाई नहीं कर पाए। ऐसा करते हैं कि बेस हेड्स वालों के लिए मैं एक न्यू स्पीकर ढूंढ के लाता हूँ, उसके लिए बस आपको एक छोटी सी कीमत चुकानी पड़ेगी, सब्सक्राइब करना पड़ेगा और नोटिफिकेशन ऑन, तभी आपको नई वीडियोस का पता चलेगा। तो जैसे ही मुझे कोई अच्छा स्पीकर मिलेगा मैं डेफिनेटली वीडियोस पे डालूंगा, क्योंकि अभी मैं इसके साथ और स्पीकर्स भी कंपेयर करूंगा और आपको बताऊंगा। इसका प्राइस कंसिडर करते हुए जो कि फोर थाउजेंड रुपीज है इंडिया में, मुझे लगा कि थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। अगर ये थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास होता या इसकी बेस और अच्छी होती तो मैं काफी हैप्पी होता रिकमेंड करने के लिए। मैं इसे ओवरऑल थ्री पॉइंट सेवन स्टार्स दूंगा आउट ऑफ फाइव। अब आप में से कोई भी इसे चेक करना चाहते हैं तो आप डिस्काउंट लिंक चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन में से। आप मेरी और भी वीडियोस चेक कर सकते हैं यहाँ से और यहाँ से। पर ये थी आज की video. Like, share, subscribe, stay safe, bye bye.